हेलो एवरीवन, कैसे हैं? I hope आप लोग ठीक होंगे। आज जो वीडियो लेकर आई हूँ बहुत ही कमाल का है। तो इस तरीके से चूहे से सभी लोग परेशान हैं। जैसे कि जहाँ पे भी चूहा पहुँच जाता है किचन में, तो अक्सर चूहा आ ही जाता है। इस तरीके से खाने पीने के सामान में मुंह डाल देता है, या फिर इस तरीके से अलमारी कभी खुला रह गया तो वहाँ पे अक्सर ये घुस कर कुतर देते हैं सारे कपड़े, या फिर अनाज का बोरी हो गया वो सब भी काट देते हैं, या फिर रजाई कम्बल ये सब पास पहुंच जाता है और बहुत ही बर्बाद कर देता है, जिससे हमें बहुत सारा नुकसान होता है। सभी लोग परेशान हैं। इससे छुटकारा पाने के लिए सभी लोग चाहते हैं। और चूहा जो है वो भाग भी जाता है और फिर जो है वापस आ भी जाता है। तो हम यदि मार्केट से कोई भी केमिकल इस तरीके से लाते हैं और फिर चूहा को मारते हैं, तो देखिए ऐसे तो चूहा को मारना भी नहीं चाहिए, अच्छी बात नहीं है मारना, क्योंकि घर पे चूहा मर गया, कहाँ घुस कर मर गया है, अब उसे ढूंढना भी पड़ता है और उससे जो है बहुत ही गंदा गंध फैलता है ना, और जो कि बर्दाश्त नहीं होता है, हमें ढूंढना पड़ता है, काम बढ़ जाता है कि कहाँ है, साफ़ सफाई करना पड़ता है। तो देखिए वो सब हमें उतना क्यों परेशानी लेना है। तो चलिए आज हम घर के चीज़ ही से, घरेलू उपाय से हम चूहे को भगाएंगे, बिना मारे हुए चूहे को घर से बाहर भगाएंगे। तो कैसे भगाएंगे फ्रेंड्स, चलिए आप लोग पूरा वीडियो देखिए तभी पता चलेगा। और हाँ, आगे बढ़ने से पहले कहना चाहती हूँ कि हमारे चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर, और किस कोने से मेरे वीडियो को वॉच कर रहे हैं ये भी बताना फ्रेंड्स, ठीक है ना। तो यहाँ पे हम घर के चीज़ से ही हम यू कर बनाने वाले हैं। जैसे कि यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, चाय बनाते हैं सुबह में शाम में, तो हम इस तरीके से चाय पत्ती को फेंक देते हैं। तो फ्रेंड्स ये चाय पत्ती से ही आज हम बनाने वाले हैं चूहा भगाने का उपाय। जी आज के बाद से आपके घर में तो चूहा दिखेंगे भी नहीं। ये रेमेडी आप एक बार बना लेते हैं तो चूहा तो आपका घर से बहुत दूर भाग जाएगा और फिर वापस लौट कर नहीं आएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हमें क्या करना है, चाय पत्ती ले लिए हैं तो हमें अच्छी तरीके से चाय पत्ती को नहीं धोना है हमें, है ना। जैसे कि हमें इसको थोड़ा सा एक बार धोना है और हमें इस बात का भी ध्यान रखना है कि हमें मीठा भी इसमें थोड़ा सा रहने देना है। और यहाँ पे फ्रेंड्स हम लिए हैं डेट एक्सपायर मेडिसन, जो कि हमारे घर में पड़े हुए रहता है इस तरीके से, जिसे हमें फेंक देते हैं। तो हमें एक गोलियां लेना है इस तरीके से। उसके बाद हम लिए हैं फला लाइन का गोली, जो कि हम अक्सर कपड़े में यूज किया करते हैं। तो फ्रेंड्स आपके घर में ये है तो आप ये ले लें, नहीं तो फिर फला लाइन का तेल होता है ना, तो आप वो भी यूज कर सकते हैं, बट उससे अच्छा गोली ही होगा। तो हम इस दोनों को एक साथ ही इस तरीके से अच्छी तरीके से पाउडर बना लेंगे। तो हाँ फ्रेंड्स, इसको पाउडर बना लेंगे अच्छे तरीके से चूर कर महीन से। और फिर यहाँ पे जो है देखिए मेरा पाउडर बन गया है। और ये जो चायपत्ती है चूहे को बहुत ही पसंद आता है, ठीक है ना। तो इसलिए जो भी चीज़ चूहा को पसंद है वो चीज़ ही हमें यूज करना है। तो फ्रेंड्स इस तरीके से हम जो भी पाउडर बनाए हैं उसको इस तरीके से इसमें मिक्स कर देंगे। तो हाँ फ्रेंड्स, ये बात का ध्यान रखें कि आसपास बच्चे ना हो, नहीं तो इसका जो गमक होता है बच्चे से दूर ही इसको रखना है। आप एक बार इस तरीके से बना लेते हैं तो फिर आपको दोबारा बनाना नहीं पड़ेगा, क्योंकि चूहा आपके घर में इसके बाद टिकेंगे ही नहीं। तो ये जो हम बताने जा रहे हैं अभी तक कोई नहीं बताया होगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो इसे हम भी यूज किए हैं, इसका असर बहुत ही ज़्यादा मिला है, इसलिए हम आप लोग के साथ भी शेयर कर रहे हैं फ्रेंड्स। तो अब हमें लेना है एक ताज़ा रोटी इस तरीके से, जो कि हम नाश्ते में बनाते हैं ना, तो बस हमें एक रोटी लेना है और थोड़ा सा हमें घी डालना है एक चम्मच। तो फ्रेंड्स हमें घी तो बहुत ज़रूरी है इसमें डालना, क्योंकि घी के वजह से ही कहीं पे भी चूहा जो छुप कर बैठा होगा ना वो आएगा, क्योंकि इसका जो खुशबू होता है बहुत ही अच्छा होता है। चूहा कहीं पे भी रहे वो खींचा हुआ इसके पास आ ही जाएगा। तो फ्रेंड्स इसको अब हम रोटी पे इस तरीके से जो भी हम बनाकर इस तरीके से रखे हैं उसको अच्छी तरीके से फैला देंगे। तो फ्रेंड्स जितने भी हम बनाए हैं ना सारे इसमें अच्छे से फैला देंगे, ठीक है। और आप लोग पूरा वीडियो देखिए तभी पता चलेगा फ्रेंड्स। अभी और भी बहुत ऐसा चीज़ बाकी है जिसे हम इसमें यूज करेंगे। और देखिए फ्रेंड्स इसे हमें कब करना है, किस तरीके से करना है, वो सब भी हम आपको बताएंगे। तो पूरा वीडियो देखेंगे तभी पता चलेगा फ्रेंड्स, तभी आपके घर से चूहे भागेंगे और चूहा से छुटकारा भी मिलेगा, क्योंकि बहुत सारा नुकसान कर देता है। महंगे से महंगे सामान को वो बर्बाद करता है, जिसे हमें यहाँ पे अब क्या करना है, रोटी को इस तरीके से फोल्ड कर लिए हैं। अब हमें लेना है इस तरीके से धागा, तो जो भी धागा हम यूज करते हैं सीने में उसे हमें लेना है। तो देखिए फ्रेंड्स इस तरीके से हमें लपेट लेना है, अच्छी तरीके से लपेटना है ताकि ये रोटी है खुले ना, ठीक है। क्योंकि ये ताज़ा रोटी है, थोड़ा देर इस तरीके से बंधा हुआ रहेगा ना तो ये फिर इस तरीके से खुलेगा नहीं। तो फ्रेंड्स इसीलिए हमें लेना है ताज़ा रोटी, रात का रोटी नहीं लेना है, क्योंकि रात का रोटी जो है वो टूट जाता है।
तो बस फ्रेंड्स यहाँ पे हमारा बनकर तैयार हो गया है। अब इसे हमें करना क्या है और किस समय यूज करना है, बस इसको हमें इस तरीके से कट लगा लेना है। तो जितने भी हमें पीस ज़रूरत है उतना हमें कट लगाना है। तो फ्रेंड्स हमें छोटे-छोटे टुकड़े का भी ज़रूरत है, तो बस हमें छोटे-छोटे भी लेना है, नहीं तो फिर हमें जितन इतना बड़ा आपके हिसाब से आप कट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए इस तरीके से कट हो गया है। और आपको थोड़ा सा भी ये वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर करना फ्रेंड्स, और प्लीज़ मेरा सपोर्ट भी करना। तो इस तरीके से देखिए फ्रेंड्स हम प्लेट में इस तरीके से रख लिए। अब हमें यूज किस समय करना है, जैसे कि रात में हमें यूज करना है। जैसे रात में अब हम काम उम कर कर सोने जाते हैं तो उस समय अंधेरा में चूहा जो है बहुत ही घूमता है इधर उधर, तो बस हम उस समय रात में ही इस तरीके से बनाएंगे और फिर हम रखेंगे ताकि रात भर में चूहा आएगा और इसे खाएगा। और फिर दरवाज़ा खिड़की जो है उसे हमें खोल भी देना है ताकि वो चूहा जो है घर से बाहर भागेगा। तो इस तरीके से किचन में भी हमें एक रखना है, क्योंकि खाना पीने के सामान किचन में रहता है तो चूहा वहाँ पर अक्सर आ ही जाता है और वो हम वहीं पे साइड में रखेंगे ताकि आएगा और खाएगा। इस तरीके से फ्रिज के पास भी आ जाता है, क्योंकि फ्रिज में तार उर रहता है, उसके वजह से वो कट करने के लिए तार काट देता है तो फ्रिज जो है वो ख़राब हो जाता है। हमें इस तरीके से बेडरूम में भी रखना है, एक, एक स्टोर रूम में रखना है, क्योंकि वहाँ वहाँ चूहा आता ही है। जैसे कि इस तरीके से काट कान बाड़ी है तो इस तरीके से हम रखते हैं स्टोर रूम में, तो वहाँ पे भी चूहा आ जाता है, तो हमें एक वहाँ पे भी इस तरीके से रखना है। तो फ्रेंड्स ये बहुत ही कमाल का रेमेडी है जिसे आप एक बार यूज करते हैं तो आपके घर से सारे चूहे गायब हो जाएंगे। तो I hope आप लोग को ये वीडियो पसंद आया है तो लाइक सब्सक्राइब शेयर कर देना फ्रेंड्स, ताकि अगले वाले को भी सपोर्ट मिले। तब तक।